हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, क्या आपने मुंबई का फेमस batata vada खाया है? या महाराष्ट्रियन स्टाइल में कहूँ तो क्या आपने झणझणीत batata vada खाया है? I am sure ज़रूर खाया होगा। पर अगर मैं कहूँ कि वही सेम टेस्ट और सेम टेक्सचर हम batata vada को बिना फ्राई किए भी ला सकते हैं और उसे थोड़ा और हेल्दी बना सकते हैं तो कैसा रहेगा? तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाएंगे मुंबई का फेमस batata vada और वो भी बिना फ्राई किए।
Pallavi's Kitchen के सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए channel को subscribe करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।
सबसे पहले हम वड़ा के लिए टेम्परिंग बना लेंगे। तो यहाँ हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल, इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच राई और राई को दो मिनट तड़कने देंगे। राई हो जाने पर इसमें हम डालेंगे पंद्रह से बीस कड़ी पत्ते। इसके बाद यहाँ मैंने लिया है अदरक लहसुन हरी मिर्च क्रश की हुई। दोस्तों यहाँ इसका पेस्ट ना ले, नहीं तो वड़े का जो टेस्ट हम चाहते हैं वो चला जाएगा। तो इसे हम लेंगे दो बड़े चम्मच और साथ ही में इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। और अब बस दो मिनट इसे चलाते हुए भून लेना है ताकि अदरक लहसुन का कच्चा स्वाद निकल जाए। यहाँ मैंने लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है क्योंकि हमने हरी मिर्च डाली है। अगर आप और तीखा पसंद करते हैं तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। दो मिनट हो गए हैं और अब हम गैस बंद कर देते हैं। तो दोस्तों टेम्परिंग हमारी तैयार है और यहाँ मैंने तीन आलू ले लिए हैं जिन्हें मैंने बॉईल कर लिया है और उसके बाद पील कर लिया है। अब इन आलूओं को हम एकदम हल्के हाथों से तोड़ लेंगे। दोस्तों यहाँ ध्यान रखिए कि आलू हमें मैश नहीं करना है और आलूओं के थोड़े बड़े और थोड़े छोटे टुकड़े ही हमें चाहिए ताकि वड़े में अच्छा स्वाद आ सके। तो ये सभी आलू हमने अच्छे से तोड़ लिए हैं। अब इसमें ये टेम्परिंग डाल देते हैं, साथ ही में एक छोटा चम्मच नमक और अब एकदम हल्के हाथों से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये batata vada का मिक्सचर हमारा बनके तैयार है और अब इससे हम छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। दोस्तों ये सभी बॉल्स हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं और अब ऊपर की कोटिंग बनाने के लिए हम लेंगे एक कटोरी बेसन, इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक पिंच बेकिंग सोडा। और अब सबसे पहले हम इन ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। तो ये हमने मिक्स कर लिया है और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका केक के बैटर के जितना सख्त घोल बनाकर हम तैयार कर लेंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो दोस्तों इस तरीके का स्मूथ बैटर बनाना है हमें और इसे ज़्यादा पतला ना करें। केक के बैटर की कंसिस्टेंसी को ध्यान में रखकर इसकी कंसिस्टेंसी हमें बनानी है।
तो ये बैटर भी हमारा बनके तैयार है और साइड में अप्पे स्टैंड हमने गरम करने रख दिया था। इसके सांचों में थोड़ा थोड़ा तेल डालकर हम इन्हें ग्रीस कर लेंगे और इन बॉल्स को अच्छे से बेसन की कोटिंग में कोट करके इन सांचों में एक एक करके रखेंगे। ढक्कन रखकर पाँच मिनट हम इसे पका लेंगे और फिर चेक कर लेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं दोस्तों, batata vada नीचे से पक चुका है और अब इसे पलट देते हैं। थोड़ा सा तेल फिर से इनके ऊपर से डालेंगे ताकि इसकी आउटर जो लेयर है वो अच्छी क्रिस्पी हो जाए और थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन दिखने लगे। और ढक्कन रख के फिर से पाँच मिनट हम इसे पका लेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं दोस्तों और ये वड़े नीचे से पक चुके हैं। अब इन्हें अलट पलट कर हम हर तरफ से थोड़ा थोड़ा पका लेंगे। और अब ढक्कन रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वड़े तो पक चुके हैं, बस हम इन्हें अलट पलट कर इन्हें हर तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। दो मिनट हो गए हैं और batata vada हमारा बनकर एकदम तैयार है। बहुत ही क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन बटाटे वड़े बनके तैयार हो गए हैं दोस्तों। और आप ही बताइए, क्या ये कहीं से लग रहे हैं बिना तले हुए? देखने में तो नहीं लग रहे हैं और जब आप खाएंगे तब भी आपको पता नहीं चलेगा कि ये तले हुए नहीं हैं। बस उसके लिए आपको इन्हें बनाकर देखना होगा। तो दोस्तों इन्हें ज़रूर बना के देखें और आपको कैसे लगे ये मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। अगर recipe pasand aayi हो तो वीडियो को like और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें और mere channel ko subscribe karna ना bhule। मिलती हूँ दोस्तों नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।